इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों फ्रेंड्स कि आप अपने किसी भी Android मॉइल फोन में Select to speak सेटिंग को कैसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों आपको कोई सभी मॉइल फोन हो Realme, Oppo, Vivo, Samsung या फिर टेक्नो या फिर दोस्तों इन्फिनिक्स तो आपको सभी मॉइल फोन में जब आप Accessibility सेटिंग में आएंगे तो आपको एक option मिलता है Select to speak का और दोस्तों यह एक ऐसा hidden feature है जिसमें दोस्तों आप जो है περι tired मॉइल को देखे भी न आप अपने मॉइल पर लिखे हुए किसी ही text को आप जो है सुन सकते हैं तो दोस्तों इसे कैसी उच किया जाता है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो चलिए ज्यादा समयना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बड़ से पहले अगर आप मेरे यूट्यू चैनल पर नहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके पासवाले नोडिफ सट्टिक निश्न को मैं सयटिंग में गाँ और रियल में को मुबाइल होan यूज करते हैं तो आपो सेटिंग में आने तो अगो नोम Tक कोशन PPE लेकर नोटिंग तो शुर पर कृलिक कर देना हैि लेकिन में इसोइन चाहिए तो हम इसमें नीच आएंगे तो हमें option में जाएと special function का हम यहां हम पर click करेंगे तो हमें यह dire accessibility का option में यहाँ पर click करेंगे है अउडसוה्ब़ेटी में आपको एक option वेगा select to speak लिप लिए करेंगे और देखिये select to speak का उन करने के लिए आप यह select to speak सॉड़कर वहला setting ऐनेवल कर देंगे setting ऐनेवल आईवल कर देएंगे फिर इलाओ पर क्लिक करेंगे फिर गोईट पर क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा कि देखिए आपके फ़ोन में नीचे हैं कोड़े में एक दोस्तों आइकन सो कर सुनने में आ जाए तब आप इस option का यूज़ कर सकते हैं अब दोस्तों देखिए हमारे फोन के स्क्रिंट पर जो जो भी लिखा रहेगा तो दोस्तों वह हमें जो है मोबाइल यहां पर सुनाएगा कि आपके फोन में यहां पर यह लिखा हुआ है अब दोस्तों देखिए कैस से सुनाएगा तो उसके लिए आपको यहां जो है इस सैटन कर किक कर देना है उसके आपको सफिंगर बाको वाइस कर देना है धो छो लिखाओग हो आपको यहां पर पढ़ Fell करता हूं तो यहां पर सहां एस दीग सएटिंग्स करूँ उपाब्स तो दोस्तों इस तरीके साफ जो अपने एंड्रोइड वार्फोन में सेलेक्ट टूस्टिक सेटिंग को यूज कर सकते हैं वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा